प्रोस्टेट का असमाने रूप से बढ़ना एक ऐसी बिमारी है जो 50 वर्ट से उपर लवक दो में से एक पुरुष को होती है इस बिमारी को बिनाइन प्रोस्टेटिक हाईपरलैप्सिया यानि BPH के नाम से जाना जाता है प्रोस्टेटिक अकरोट के आकार की ग्रंती होती है जो ब्लेडर के निचले हिस्ते में होती है और मूत्र मार्ग को चारो और से घेरती है दोस्टो ये सीमिन में जाने वाले रसको बनाने का काम करती है ये ग्रंटी सिर्फ पुरुशों में पाई जाती है और जीवन भर बढ़ती रहती है लेकिन जब दोस्तों ये बहुत ज़ादा बढ़ जाती है तो यूरीन का जो रास्ता होता है जो मूत्र मार्ग होता है उस पर दवाब डालने लगती है और पेशाप की धारा को दोस्तों रोकने का ये काम करने लगती है जिसके चलते फिर लोगों को यूरीन करने में कई तरह की परिशानियों का सामना करना पड़ता है या उन्हें बार बार ऐसा लगता है कि उन्हें यूरीन जाना चाहिए दोस्तो प्रोस्टेट के बढ़ने को अगर शुरुआती दौर में पहचान लिया जाए तो इसको दवाईयों के माध्यम से रोका जा सकता है ऐसे में इसके लक्षणों को नियंत्रिट करने के लिए दोस्तो डौक्टर आमतौर पर जिस ड्रग को प्रिस्क्राइब करते हैं आज के हमारे इस वीडियो में दोस्तो हम उसी ड्रग के बारे में बात करने वाले हैं अगर आप भी दोस्तो प्रोस्टेट के सिंटम्स को कंट्रोल करने वाले इस ड्रक के बारे में जानना चाहते हैं तो आप सभी दोस्तो वीडियो में हम ऐसा अरलास तक जरूर बने रही है साथ ही दोस्तो अगर ऐसी ही अगर आप अपनी दवाईयों की और ड्रक की नॉलिज को बढ़ाना चाहते हैं तो आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि दोस्तो ऐसे ही अलग अलग बिमारी के लिए हम कई सारे ड्रॉक्स को लेकर आते हैं जिनको हम सिंपल भाशा में समझने की कोशिश करते हैं नवस्कार दोस्तो और स्वाग अतै आप सभी का हमारे चैनल स्वास्त सलाकार पर दोस्तो आज इस drug के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Tamsolucine दोस्तो इस drug को कई सारी कंपनिया अलग-अलग नाम से बना कर मार्केट में बेजती हैं जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं तो आईए जानते हैं दोस्तो की कौन-कौन सी वो कंपनिया है और किस नाम से दोस्तो इस ड्रग को मार्केट में वो बेजती हैं दोस्तो आज जो पांच ड्रग हमने लिए हैं दोस्तो जिनमें आपको ये ड्रग कॉमनली देखने को मिलता है यानि कि TAM Solution जिसमें आपको कॉमनली देखने को मिलता है उनमें शामिल है Dynapress 04 Capsule PR, Contiflicon 0.4 MG Tablet PR, Tamdura Capsule PR, Weltem 0.4 Tablet MR और Urimax 0.4 Capsule MR दोस्तो अगर हम इनके कंपनियों की बात करें जो इन दवाईयों को बनाती हैं दोस्तो डाइनप्रेस को बनाते हैं Dr. Reddy's Laboratory Contiflolcon को दोस्तो बनाते हैं Sun Pharmaceutical Limited Tamdura Capsule को भी दोस्तो Sun Pharmaceutical Limited ही बनाते हैं Weltem को दोस्तो बनाते हैं Intes Pharmaceuticals वही Urimax को दोस्तो बनाते हैं Cipla Limited क्योंकि दोस्तो Tamsolucin जो है एक Generic Drug है इसलिए कई सारी कंपनिया दोस्तों से मार्किट में अलग-अलग नाम से बना कर बेजती हैं अब दोस्तो अगर हम इनके composition की बात करें तो आपको सभी दवाईयों में दोस्तो Tamsolucin जो है वो commonly देखने को मिलेगा क्योंकि सभी दवाईयों दोस्तो Tamsolucin यानि कि 0.4 mg दोस्तों यहाँ पर quantity रखा गया है इस drug का हर ड्रग में आपको Tamsolucin 0.4 mg में मिल जाता है लेकिन अगर हम बात करें दोस्तो Tamsolucin की जिसको Sun Pharmaceutical Limited बनाते हैं तो इसमें आपको Tamsolucin के अलावा दोस्तो Dutasteride एक ड्रग है वो भी आपको मिल जाता है 0.5 mg इसका क्या रोल रहता है दोस्तों इसके बारे हम वीडियो में आगे बात करेंगे अब दोस्तों अगर हम बात करें तो यह आपको Tablet और Capsule Form में मिल जाते हैं यानि अगर हम पहले बात करें Capsule की तो Dynapress, Temdura और Eurimac दोस्तों आपको मिल जाते हैं Capsule Form में और वहीं दोस्तों बात करें कॉंटी फ्लोलकन और वेल्टिम की दोस्तों तो यह आपको मिल जाते हैं टेबलेट फॉर्म में अब क्या प्राइज दोस्तों इसका रहता है वैसे दोस्तों हर जगह पर जो दवाईयों का प्राइज होता है वो वेरी करता है लोकेशन के अकॉर्डिंग लेकिं अगर हम एक जनरेल प्राइस की दोस्तों बात करें जो कि आपको इटरनेट पर भी देखने को मिल जाता है तो दोस्तो डाइन उप्रैस आपको मिल जाता है 370 रुपे में कितने टाबलिट या कैपूल आपको देखने को मिलते हैं दोस्तो एक स्ट्रिप में तो अगर हम बात करें डाइन प्रेस की तो यहाँ पर 30 कैपूल आपको देखने को मिलते हैं एक स्ट्रिप में, QuandTis planning की दोस्तों हम बात करें, तो इसमें आपको 10 टैब्लेट देखने को मिलते हैं, टैमडूरा कैपसूल में, weekends, in de长is, दे स्ट्रिप में, weldarem में आपको मिलते हैं, पंदरा टैब्लेट benign prostatic hyperlapsia के treatment में क्योंकि दोस्तों ये जो दवाईयां है ये एक तरीके की alpha adrenergic antagonist दवाईयां है दोस्तों जो की use की जाती है benign prostatic hyperlapsia को उसके लिए दोस्तों ये इसके symptom को भी रोकने का काम करती हैं जैसे की urine करने में दिक्कत होना या फिर दोस्तों बार बार urine की आपको ऐ control करने के लिए इसका use किया जाता है लेकिन दोस्तों यहाँ पर हम आपको clear बता दें कि यह दोस्तों यह सभी drug या यह सभी दवाईयां दोस्तों प्रोस्ते के size को घटाने का काम नहीं करती है इस सिर्फ वोस्तों जो symptom आपको देखने को मिलते हैं उनको control करने के लिए इनका यूज किया जाता है अब क्या benefit होते हैं दोस्तों तो already हमने जैसा बताया बिनाइन प्रोस्तिक हाइपरलैप्सिया में दोस्तों इन सभी drugs का या इन सभी दवाईयों का use किया जाता है अब दोस्तों जब भी doctor आपको इन दवाईयों को prescribe करते हैं तो इनके कुछ आपको side effect भ order आपको देखने को मिल सकता है यानि कि ejaculate करने में आपको problem हो सकता है उसके अलावा दोस्तों आपको retrograde ejaculation की problem भी हो सकती है तो यह दोस्तों कुछ प्राबलम आपको देखने को मिल सकते हैं इन drug को use करते समय वहीं दोस्तों अगर हम बात करें टैमडूरा capsule की दोस्तों क्य देखने को मिल सकता है उसके अलावा दोस्तों यह आपके लिविडो को कम कर सकता है यानि कि जो आपका दोस्तों sexual power है यह sexual capacity है दोस्तों इसको कम भी यह कर सकता है इंपोटेंसी दोस्तों create कर सकता है यह इंपोटेंसी भी बना सकता है अगर इसको गलत तडिके से लिया तो यह बहुत जाधा serious दवाईयां है दोस्तों इनको कभी भी आप खुद से use करने के बारे में ना सोचे unless आपके doctor आपको इन्हें prescribe करते हैं तो दोस्तों doctor के prescription के बाद ही आपको इन दवाईयों को use में लाना चाहिए कभी भी खुद से इनका use मत करिए अब कैसे दोस्तों इन्हें use किया जाता है although doctor आपको बताते हैं कि आपको किस तरह इन्हें use करना है और इनका proper क्या तरीका होता है दवाईयों को लेने का लेकिन फिर भी दोस्तों अगर आप इन्हें ले रहे हैं तो हमेशा proper time पर लीजिए जैसे भी आपको doctor ने बताया हो उसके अलावा खाना खाने के बाद ही दोस्तों आपको इन drug को लेना चाहिए पानी के साथ में चावाना और तोड़ना और पीसना नहीं होता है दोस्तों इन दवाईयों को आपको निगल जाना होता है जो भी टैबलेट या कैप्सूल होता है उसको निगल लेना होता है अब इन drug के साथ में दोस्तों को सेफटी एडवाईज बहुत ज़रूरी हो जाते हैं क्योंकि सीरेज डवाईयां है यह प्रॉस्टेट के लिए प्रॉस्टेट के सिम्टम को कंट्रोल करने के लिए इनका यूज़ किया जाता है तो बहुत जरूरी हो जाता है कि आप इसे जोड़ी कुछ बारे में जाने अबंको बहुत सब्रशाइं हो सकता है और अगर दुस्तों डॉक्टर लाओ करते हैं तो आप इन का यूज़ करिया दोस्तो किसी भी दवाई को डॉक्टर से पूछे यूज़ मत करिये क्योंकि वो सेफ नहीं होता है क्योंकि सब दवाईयों के साइड इफेक्ट होते हैं तो ऐसा भी हो सकता है कि आपने ड्राइविंग शुरू किया और उसका जासा फील हो वर्टिक हो महसूस हो तो इसलिए दोस्तों वहाँ पर अच्छा नहीं है कि आप इसको ड्राइविंग के समय लें ड्राइविंग के बाद यह ड्राइविंग यह अगर आपको लगता है कि अभी चार-पांच घंटे आप ड्राइविंग नहीं करने वाले हैं तो दोसके अलावा दोस्तों किड्नी से संबंदित अगर आपको परशानी है या आप ट्रीट्मेंट ले रहे हैं तो वहाँ पर क्या आप ले सकते हैं इन दवाईयों को तो दोस्तों वहाँ पर भी डॉक्टर की पर्मिशन के वगयर किसी भी ड्रग को मत लीजिए चाहे किड् आप ही दिया है उनको तो एक बार उनसे कंसर्ट कर लीजिए क्या मैं इस ड्रग को ले सकता हूं इन दवाईयों के साथ में अगर वो आपको अलाव करते हैं तब ही उनका यूज़ करिए खुद से अल यूज़ उनका मत करिए अब अगर आप कुछ ड्रक्स ले रहे हैं और देखने को मिलता है उसके लावा आपको देखने को मिलता है फ्लू के उना जोल आपको देखने को मिलता एक ड्रक के तौर पर इंडी नैविर देखने को मिलता है उसके अलावा दोस्तों आपको देखने को मिलता है आई ट्रक कैन जोल तो यह कुछ ड्रग हैं दोस्तों जि जी क्योंकि life के लिए बहुत ज़्यादा serious हो सकता है दोस्तों अगर ये दोनों drugs एक से आथ आपके शरीर में जाते हैं तो ये कुछ दोस्तों आपको precaution लेने चाहिए अगर आप इस drug को already use कर रहे है या doctor ने आपको prescribe किया है one more time कभी भी doctor के advice के बिना किसी भी दवाई को use करने से बचें क्योंकि हर दवाई के अपने side effect होते हैं और कितने dose की आपको requirement है ये भी दोस्तों doctor को अच्छे से पता होता है तो इसलिए doctor के advice के बाद ही दवाई को use आपको करना चाहिए तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने बात की एक drug की बारे में दोस्तों जिसका नाम है time solution दोस्तों जिसका use किया जाता है prostate के symptoms को control करने के लिए आशा करते हैं दोस्तों वीडियो आपको informative लगा होगा पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो आप like को share कर स आते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जैसे कि आगे भी दोस्तों आपको ऐसी drugs दवायों की knowledge मिलती रहे और आप अपने आपको upgrade करते हैं medicine के बारे में वीडियो में दोस्तों आप सभी लास तक हमाई साथ जोड़े रहे उसके लिए आप सभी का तब एारे में दोस्तों आप सभी लास अ Collum